इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp business में न्यू आईडी कैसे बनाएँ। अगर आप whatsapp business का एक नया आईडी क्रिएट करना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि whatsapp business में एक नया आईडी कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो whatsapp business में एक नया आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है। चलिए मैं आपको बताता हूँ whatsapp business का नया आईडी कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले whatsapp business का आईडी क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने whatsapp business को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एग्री एंड कंटिन्यू का। सिंपली इस एग्री एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपसे परमिशन बोलेगा अलाउ करने के लिए, सिंपली आपको अलाउ के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे जो है आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। जिस भी मोबाइल नंबर से आप whatsapp business का आईडी बनाना चाहते हैं सिंपली उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल नंबर को डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है और जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे कुछ सेकेंड लोडिंग लेगा और यहाँ पर आपको बोलेगा नंबर आपका सही है तो आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से परमिशन को बोलेगा कंटिन्यू करने के लिए, सिंपली आपको इस कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे परमिशन को अलाउ देना है इस तरीके से। एंड यहाँ पे अलाउ करने के बाद दोस्तों आपका जो नंबर है ना, उस नंबर पे कुछ कोड गिरेगा, ठीक है। वो कोड ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिलअप हो जाएगा या फिर दोस्तों आपके नंबर पे कॉल भी आएगा। तो कॉल भी दोस्तों यहाँ पर जो है देख सकते हैं कॉल आते ही कर चुका है। इसका मतलब ये है कि जो आपका अकाउंट है ना वो यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है, ठीक है। अगर कॉल दूसरे फ़ोन में आता है ना तो यहाँ पे क्या है कि दूसरे फ़ोन में ओटीपी बताएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद कुछ इस तरीके का पेज आता है। इससे पहले अगर आपने अकाउंट बनाया होगा तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन आएगा। अगर पहली बार बना रहे हैं तो फिर भी पूछा जाएगा। तो आपको कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है, परमिशन को अलाउ देना है ताकि जो भी कॉन्टैक्ट नंबर होगा ना वो आपके business account में आ जाएगा, ठीक है। परमिशन को अलाउ दीजिए कुछ इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके का पेज आता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप अपने चैट को बैकअप करने के लिए बोलेगा। अगर आपने अकाउंट बनाया होगा इससे पहले तो बैकअप करने के लिए बोलेगा, तो आप कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर स्किप के बटन पे क्लिक कीजिए एंड स्किप यहाँ पर जो है रिस्टोर पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपसे आपका बिजनेस नेम पूछा जाएगा, जो आपका बिजनेस में नेम है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर मेरे पास कोई बिजनेस नहीं था तो मैंने अपना ही नाम डाल दिया है। इसके बाद आपको कैटेगरी पे क्लिक करना है, यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि आप किस रीजन से जो है whatsapp business बना रहे हैं। कोई आपका शॉप है या फिर एजुकेशन वाला है या फिर इंटरटेनमेंट आर्ट है, फाइनेंस वाला है, होटल है, किस यहाँ पे रीजन से बना रहे हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, नो ए बिजनेस को सिलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो whatsapp business का आईडी है वो यहाँ पे बन के तैयार हो जाता है। सिंपली आपको यहाँ पर जो है नोट नाउ पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं आपका अकाउंट बन के तैयार हो गया। इस तरीके से आप whatsapp business में एक नया आईडी बना सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।